क्या आप कोरोना वायरस के महामारी से बचना चाहते हैं, अपने परिवार को बचाना चाहते हैं, अपने देश को बचाना चाहते हैं और इस वायरस से जल्द से जल्द छुटकारा पाना चाहते हैं, तो दोस्तों स्वास्थ्य मंत्रालय और भारत सरकार द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों का पालन करें और सहयोग करें और कोरोना वायरस को हराएं।
आइए दोस्तों, आज हम जानते हैं कोरोना वायरस के बारे में। ये कोरोना वायरस क्या है और इसके बीमारी के लक्षण क्या हैं और इससे कैसे बचा जा सकता है। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगे तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे हमारे दोस्त इस वीडियो के माध्यम से अपना बचाव कर सके। आइए अब जानते हैं ये कोरोना वायरस क्या है। कोरोना वायरस का संबंध वायरस के ऐसे परिवार से है जिसके संक्रमण से जुकाम से लेकर सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्या हो सकती है। इस वायरस को पहले कभी नहीं देखा गया है। इस वायरस का संक्रमण दिसंबर दो हज़ार बीस में चीन के वुहान में शुरू हुआ था। आइए अब जानते हैं इस बीमारी के लक्षण क्या हैं। हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Dharmasthala Yatra Gyan को। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और इस नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि इस चैनल के नए वीडियो आप तक पहुंच सके। आइए अब जानते हैं इस बीमारी के लक्षण क्या हैं। डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक बुखार, खांसी, सांस लेने में तकलीफ इसके लक्षण हैं। इसके लक्षण फ्लू से मिलते जुलते हैं। संक्रमण के फलस्वरूप बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, नाक बहना और गले में खराश जैसी समस्या उत्पन्न होती है। यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है, इसलिए इसे लेकर बहुत सावधानी बरती जा रही है। कुछ मामलों में कोरोना वायरस घातक भी हो सकता है, खास तौर पर अधिक उम्र के लोग जिन्हें पहले से अस्थमा, डायबिटीज और हार्ट की बीमारी है। आइए अब जानते हैं इससे बचाव के उपाय। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस से बचने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इनके मुताबिक हाथों को साबुन से धोना चाहिए, अल्कोहल आधारित हैंड रब का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। खांसते और छींकते समय नाक और मुंह को रुमाल या टिश्यू पेपर से ढककर रखें। जिन व्यक्तियों में कोल्ड और फ्लू के लक्षण हो उनसे दूरी बनाकर रखें। अंडे और मांस के सेवन से बचें, जंगली जानवरों के संपर्क में आने से बचें। कोरोना वायरस के संक्रमण से बचने और इसे फैलने से रोकने के लिए आप कुछ स्टेप्स का उपयोग कर सकते हैं।
स्टेप फर्स्ट, बार बार अपने हाथ साबुन और पानी से धोते रहें या सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें।
और अपने हाथों के द्वारा अपने आँख, नाक और मुंह को छूने से रोकें।
स्टेप सेकंड, खांसते और छींकते वक्त टिश्यू का इस्तेमाल करें और इस्तेमाल किए गए टिश्यू को बंद डस्टबिन में फेंक दें और अपने हाथ धोएं। स्टेप थर्ड, अगर आपके पास टिश्यू नहीं है तो अपने बाजू का इस्तेमाल करें और हो सके तो अपने कपड़ों को ज़्यादा से ज़्यादा चेंज करते रहें। स्टेप फोर्थ, बीमार व्यक्ति के नज़दीक जाने से बचें, जिससे हम संक्रमण का माध्यम ना बन सके। स्टेप फिफ्थ, ज़्यादातर अपने मुंह को कवर करके रखें, ज़्यादा से ज़्यादा मास्क का इस्तेमाल करें। बाहर निकलते समय तो सही, लेकिन घर के अंदर भी आप कोशिश करें कि आप अपने फेस को कवर कर सकते हैं, जिससे आप अपना और अपने परिवार को सुरक्षित रख सकें। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो यूज़फुल लगेगा और आप इनमें बताए गए नियमों का पालन करेंगे और आशा करते हैं कि हम इस कोरोना वायरस से जल्द ही छुटकारा पाएंगे।